ठंड के मौसम में गरम गरम सूप मिल जाए, वो भी रेस्टोरेंट जैसा तो क्या ही बात है। है everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ टोमेटो सूप की रेसिपी, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। इसके लिए मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी टमाटर ले लिया है। इसे रफली चॉप कर लेंगे। टमाटर बिल्कुल पके हुए होने चाहिए और बिल्कुल लाल होने चाहिए, तभी जो सूप का टेस्ट है वो बिल्कुल अच्छा होगा और कलर भी काफ़ी अच्छा आएगा। आप इस तरह से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आप घर पर ही रेस्टोरेंट जैसा सूप बना लेंगे। इसके बाद मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें दो टेबल स्पून बटर मिक्स कर लेंगे। बटर मिलाने के बाद जैसे ही बटर मेल्ट होता है, एक तेज़ पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक लौंग, काली मिर्च और इलायची डाल देंगे। इन्हें अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद चार लहसुन को मैंने बारीक चॉप किया, तीन अदरक के टुकड़े डाल दिए हैं, इन्हें अच्छे से भून लेते हैं। इसके बाद मैंने एक प्याज को रफली चॉप करके ऐड कर दिया है। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हमने जो टमाटर को चॉप किया हुआ था, टमाटर को अब ऐड कर देते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पर गाजर ऐड की है, ये लाल वाली गाजर है। इससे इसका टेस्ट और कलर दोनों ही बहुत अच्छा आएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं, इन्हें मिक्स कर लेते हैं। टमाटर को हमें अच्छा मशी होने तक कुक करना है। आप यहाँ देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। इस स्टेज पे हम इंडक्शन को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। टमाटर यहाँ पर बिल्कुल ही ठंडे हो चुके हैं। इन्हें एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें थोड़ा पानी और ऐड करेंगे ताकि इसका अच्छा फाइन पेस्ट बन पाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइन पेस्ट बन चुका है। अब इस पेस्ट को हम छान लेते हैं ताकि इसमें जो भी बड़े बड़े चंक्स रह गए हो या मसाला रह गया हो वो सेपरेट हो जाए। यहाँ पर मैंने पूरा सूप अच्छे से छान लिया है। इसे हमें पाँच से दस मिनट तक के लिए बॉईल करना है। यहाँ पर मैंने पानी और ऐड किया है और इसे दस मिनट तक के लिए हम बॉईल होने देंगे। यहाँ पर हम देख सकते हैं सूप का कलर कितना अच्छा आया है। यहाँ पर मैंने half teaspoon black pepper add किया है। एक टेबल स्पून यहाँ पर शक्कर मिला देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर सूप बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे फ्रेश क्रीम से गार्निश कर देंगे और ब्रेड के क्यूब्स डाल देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you, bye bye.